Hello everyone and welcome back to my channel. So this video is about DSSSB Statistical Assistant. So I hope you all guys are doing well. तो जिस बच्चे का अपना पासवर्ड नहीं मिल रहा है या फिर उनके पास अपना एप्लीकेशन नंबर नहीं है, तो आपने देखा होगा DSSSB ने मेल किया है, मगर उन्होंने इसमें आपको पासवर्ड या आपकी मतलब आंसर शीट नहीं भेजी है, करेक्ट आंसर शीट। उन्होंने खाली आपका एप्लीकेशन नंबर दे दिया है, साथ में उन्होंने इसके साथ आपको लिंक दे दिया है जिस पे आपको लॉगिन करना है और अपना पासवर्ड डालना है। और पासवर्ड आपको वो वाला डालना है जो आपने जब लॉगिन आया था स्टार्टिंग में, जो आपको एडमिट कार्ड बना निकालना था, तो आपने नया अपना पासवर्ड बनाया होगा। तो जिस बच्चों को नहीं मिल रहा है तो वो याद करें, मैंने आप लोगों को बताया भी था कि कैपिटल लेटर डालेंगे, फिर छोटे स्मॉल लेटर से चार और ऐड करके, मतलब पांच लेटर का वर्ड या फिर एट the rate कुछ भी करके और अपना डेट ऑफ बर्थ का जीरो वन जीरो टू ऐसे डालकर पासवर्ड बना लें। तो अगर किसी को याद नहीं है तो थोड़ा करो कोशिश, क्या आपने ऐसे पासवर्ड बनाया था, नहीं बनाया था तो कोई बात नहीं, मैं आप लोगों को वो पीडीएफ जिसमें करेक्ट आंसर्स आए हैं वो आपको शेयर कर दूंगी, फिर आप अपना चेक कर लेना कि आपका सही था या नहीं था। मगर लेकिन आपको फिर भी अपना पासवर्ड याद करना पड़ेगा, क्योंकि जब रिजल्ट आएगा तो आप रिजल्ट भी वहीं उसी पर ही चेक करेंगे, लॉगिन कर कर ही। तो इसलिए आपको पासवर्ड याद होना ज़रूरी है। अगर नहीं हो पा रहा है तो हेल्प डेस्क नंबर पे कॉल करें, I hope मुझे लगता है कि वो शायद आपकी कुछ हेल्प कर सके। मगर लेकिन हाँ, जैसे कि एडमिट कार्ड भी आपका एक फाइनली एक टाइम आया था जब उन्होंने आपका एडमिट कार्ड ही आपका दे दिया था, जब डाउनलोड भी नहीं हो रहा था। तो ऐसा भी हो सकता है अगर जब रिजल्ट के टाइम तक भी अगर आपको पासवर्ड नहीं मिल रहा है तो शायद DSSSB आपका रिजल्ट भी आपको शेयर कर दे डायरेक्ट, क्योंकि आजकल वो मतलब मेल पर ही आपको सब कुछ भेज देते हैं। उन्होंने अब एप्लीकेशन नंबर भी भेज दिया है, शायद थोड़े दिन में वो आपको आंसर की भी मतलब करेक्ट आंसर की भी भेज देंगे। और जब बच्चे बोल रहे हैं कि मैम हम कैसे इतना सब कुछ याद नहीं रहेगा कि हमने क्या लगाया था क्या नहीं लगाया था, आपकी कैंडिडेट रिस्पॉन्स शीट तो आएगी ही नहीं, ठीक है, आपको यही मिला है। अब इसके बाद एक और ये दोबारा से रिलीज़ होगी, जिन जिन बच्चों ने ऑब्जेक्शन उठाया होगा कुछ क्वेश्चंस पर वो करेक्ट होकर आएंगे, अगर उनमें करेक्शन की नीड होगी तो वो शायद करेक्ट हो जाए, ठीक है। तो एक फिर वो वाली आपकी एक आंसर शीट वो आंसर की आएगी जिसमें दोबारा से रिवाइज्ड आंसर की बनेगी, जब वो सारे ऑब्जेक्शंस को कंसिडर कर लेंगे उसके बाद एक और नई लॉन्च करेंगे, ठीक है, दोबारा रिलीज करेंगे, उसके बाद then आपका रिजल्ट ही आएगा, ठीक है। और अब ये प्रोसेस थोड़ा जल्दी चल रहा है तो मुझे लगता है कि आपका रिजल्ट भी थोड़े दिन में आ ही जाएगा। अभी एक्सपेक्टेड डेट एज सच तो कुछ कंसिडर हम कर नहीं सकते, फिर भी मान लो दस पंद्रह दिन, ठीक है, इतने दिन बाद तो आपका वो रिलीज़ कर देंगे, क्योंकि बाद में उनके और भी एग्जाम कंडक्ट कराने हैं। नेक्स्ट सेशन के भी तुम्हारे एग्जाम्स होंगे, पीजीटी कॉमर्स के भी होंगे, जो भी और पीजीटी वाले सब्जेक्ट्स हैं जिन्होंने अभी बीच में वैकेंसी आई थी आपने देखा होगा उसका भी एग्जाम मार्च में आ गया है। तो जो पीजीटी वाले हैं ठीक है, वो भी अपनी तैयारी कर लें, क्योंकि कुछ दिन बाद हो सकता है कुछ महीने बाद उनकी भी डेट शीट आ जाए। ठीक है, तो टाइम कम है, अपना रिवीजन करें, अच्छे से प्रैक्टिस करें। हम भी अब प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे। पहले मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊंगी पीजीटी कॉमर्स की, ठीक है, उसके साथ साथ हम टॉपिक्स अपने स्टार्ट कर देंगे। ठीक, so that's all for today. I hope you all guys like this session. So please like, share and subscribe my channel. And one more thing, please आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए क्या हम जेएसओ की तैयारी स्टार्ट करें। ठीक है, अगर आप लोग थम्स अप दे देंगे कि हम स्टार्ट करें तो हम अपने जो टॉपिक्स रह गए हैं जो हमने DSSSB में नहीं करे थे वो हम जेएसओ के लिए स्टार्ट करेंगे, क्योंकि मैं तभी वीडियोस बनानी स्टार्ट करूंगी जेएसओ की अगर मुझे लगेगा आप लोगों ने अपनी तैयारी जेएसओ के लिए स्टार्ट करी है। ठीक है, उसी के साथ हम डे डबल ए ओ के लिए भी करेंगे। ठीक है, उसमें तो जो पीजीटी कॉमर्स में जैसे फाइनेंस है तो वो उसके अंदर भी है, तो एक साथ दो टॉपिक वहां से हो जाएंगे। उसमें इकोनॉमिक्स है और एट डबल ए ओ में भी इकोनॉमिक्स है, तो दोनों चीज़ें एक साथ हो जाएंगी। तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में वो चीज़ बताइए कि क्या होगा। बाकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है एक बार सब अपना रिजल्ट देख लें। मैं अभी सबका नोट डाउन कर रही हूँ किसके कितने मार्क्स आए हैं, उस बेसिस पे मैं एक बार कट ऑफ अपने अकॉर्डिंग आपको बताऊंगी क्या हो सकती है। हालांकि मैंने बोला था पिछली वाली से थोड़ा आप हाई रख के अपनी आज इस बार की कट ऑफ सोच सकते हैं कि जो पिछली बार की कट ऑफ थी मेरे प्रीवियस क्लास में मैंने वो दिखाई थी आपको, जिसमें प्रीवियस ईयर कट ऑफ थी हर कैटेगरी की, तो आप उसके बेसिस पे पाँच पाँच नंबर दस दस नंबर आगे ऐड ऑन करके देख सकते हैं, तो आपके उतने बन रहे हैं तो आपका मतलब तब तो ये है कि आपका पक्का हो जाएगा। ठीक है, अगर नहीं बन रहे उसे थोड़े कम बन रहे हैं तो फिर तो चांसेस हैं कि अगर फिर तो यही होगा कि क्या पता कि आपकी कट ऑफ थोड़ी लो आ जाए। So that's all for today, bye bye.